नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। बच्चों आज अपन class eleventh chemistry chapter first में टॉपिक डिस्कस करते हैं सीमांत अभिकर्मक वाला। सीमांत अभिकर्मक मतलब कोई भी केमिकल रिएक्शंस होती हैं तो उसमें क्या चीज़ें रहती हैं, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनता है, है ना, अभिकारक से क्या बनता है, उत्पाद बनता है। ये चीज़ तो मालूम होगी। जैसे कि ये केमिकल रिएक्शन है, इस केमिकल रिएक्शन में इस साइड में जो लिखा हुआ है इसको कहते हैं अभिकारक और इधर जो लिखा हुआ है उत्पाद। तो होता क्या है, रिएक्टेंट आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, उत्पाद बनाते हैं। रिएक्टेंट आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, उत्पाद मिलाते हैं। अब मान लीजिए दो दोस्त हैं, उनको खाने हैं जामुन। क्या खाने हैं, जामुन। और जामुन खाने हैं तो मान के चलो कि अगर 250 ग्राम जामुन लिए उन्होंने, 100 रुपये की जामुन है, एक के पास 20 रुपये हैं और एक के पास 80 रुपये हैं। एक के पास 20 रुपये, एक के पास 80 रुपये, दोनों ने मिला के क्या खाए, जामुन खाए। मतलब ये मान लीजिए पैसे दिए और पैसे के बदले में क्या लिए, जामुन लिए। एक ने 20 रुपये दिए और एक ने क्या लिए, कि कितने पैसे दिए, 80 रुपये दिए। तो जो कम पैसे देने वाला है उसको क्या कह दिया, सीमांत अभिकर्मक। तो यहाँ पर मैं यही बात बता रहा हूँ कि यहाँ पर जैसे कि दो रिएक्टेंट भाग ले रहे, दो अभिकारक भाग ले रहे और उत्पाद बना रहे, तो जो कम मात्रा में है, जो जिसकी मात्रा कम है, जो कम पैसे दे रहा है उत्पाद बनाने के लिए, कितने पैसे, यहाँ पर एक ने 32 पैसे दिए और एक ने, मतलब एक ने 32 रुपए दिए, माना कि इसने 32 रुपए दिए और इसने 4 रुपए दिए, ठीक है। 32 और 4 कितने हो गए, 36 रुपए हुए। 32 और 4 कितने हुए, 36 रुपए हुए। तो जो कम पैसे देने वाला है जामुन खरीदने के लिए, वो क्या हो गया, उसको क्या कह देंगे, सीमा सीमांत अभिकर्मक। क्लियर है। अब इसकी अपन केमिस्ट्री में लैंग्वेज समझते हैं। अपने को जामुन वामुन का एग्जाम्पल नहीं लिखना है, ये तो अपन समझने के लिए बात कर रहे हैं। तो क्वेश्चन है आपका कि सीमांत अभिकर्मक या सीमांत क्रियाकारक किसे कहते हैं। सीमांत अभिकर्मक या सीमांत क्रियाकारक किसे कहते हैं, स्क्रीनशॉट लीजिएगा। रासायनिक समीकरण में यदि कोई एक क्रियाकारक दूसरे क्रियाकारक के लिए आवश्यकता से कम अनुपात में उपस्थित है, है ना, कि भैया जामुन खाने तो चले गए भैया, लेकिन दूसरे के पास में क्या है, बहुत कम पैसे हैं भैया, मेरे पास तो 32 रुपए है, तेरे पास सिर्फ 4 रुपए हैं। रासायनिक समीकरण में यदि कोई एक क्रियाकारक, कोई एक क्रियाकारक दूसरे क्रियाकारक के लिए आवश्यकता से कम अनुपात में उपस्थित है, जैसे कि यह हाइड्रोजन है और यह ऑक्सीजन से H2 बन रहा है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन क्या हो गया, सीमांत क्रियाकारक। मेरी बात समझना, रासायनिक समीकरण में यदि कोई एक क्रियाकारक दूसरे क्रियाकारक के लिए आवश्यकता से कम अनुपात में उपस्थित है तो यह आवश्यकता से कम वाला क्रियाकारक सीमांत क्रियाकारक कहलाता है। अब यह रासायनिक समीकरण, रासायनिक अभिक्रिया सीमांत अभिकर्मक के परिणाम परिमाण के अनुसार होगी। एग्जाम्पल समझ लेते हैं। एग्जाम्पल आपके सामने ये है बेटा, क्या है, 3.0 ग्राम हाइड्रोजन, कितनी? 3.0 ग्राम हाइड्रोजन और 29.0 ग्राम ऑक्सीजन से क्रिया करता है। कितने? 3 ग्राम हाइड्रोजन 29 ग्राम मतलब 29 ग्राम ऑक्सीजन से क्रिया करता है। इस प्रकार क्या हो रहा है, आपको H2O प्राप्त होता है। सीमांत क्रियाकारक ज्ञात कीजिए। चलो पहले शुरुआत करते हैं। 2H2 क्या लिख रहे हैं अपन? 2H2, 2H2 plus O2 क्या बन रहा है बेटा? 2H2O बन रहा है यहाँ पर, 2H2O। इसके कितने ग्राम होंगे? टू इंटू टू चार ग्राम, और ये ऑक्सीजन कितना, एक का 16 ग्राम होता है, सोलह दूना बत्तीस है ना, बत्तीस है, सोलह दूना बत्तीस, ऑक्सीजन है ना बत्तीस, एक ऑक्सीजन परमाणु का 16 ग्राम, तो सोलह दूना बत्तीस, तो ये जो कितना बनेगा, ये 36 ग्राम बनेगा। अब 4 ग्राम हाइड्रोजन क्रिया करता है 32 ग्राम ऑक्सीजन से, 4 ग्राम हाइड्रोजन क्रिया करता है, क्रिया करता है किससे क्रिया करता है बेटा? 32 ग्राम ऑक्सीजन से, 32 ग्राम ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन से 4 ग्राम यहाँ 32 ग्राम से कर रहा है, H2O बन रहा है, तो 3 ग्राम हाइड्रोजन क्रिया करेगा, कितने ऑक्सीजन से क्रिया करेगा? तो 3 ग्राम हाइड्रोजन क्रिया करेगा, क्रिया करेगा कितने से करेगा? तो बत्तीस बटे चार गुणित लिख दो तीन, तो ये आ जाएगा, कितना आ जाएगा? 24 ग्राम ऑक्सीजन से, 24 ग्राम ऑक्सीजन से। मेरी बात समझे? अगर 2 ग्राम हाइड्रोजन होती, 2 ग्राम हाइड्रोजन होती तो कितना आ जाता? 16 ग्राम ऑक्सीजन आ जाता। 2 ग्राम ऑक्सीजन होती तो 16 ग्राम, 1 ग्राम हाइड्रोजन होती, 1 ग्राम हाइड्रोजन लेते, 1 ग्राम हाइड्रोजन, 1 ग्राम हाइड्रोजन आ जाता, ठीक है। तो यहाँ पर जो है कितना आ जाता, एक तरह से 1 ग्राम हाइड्रोजन ले लेते उस हिसाब से क्रिया करेगा तो 1 ग्राम 16 ग्राम ऑक्सीजन से क्रिया करेगा, है ना। 1 ग्राम कितने से करेगा, सॉरी 1 ग्राम 8 ग्राम ऑक्सीजन से क्रिया करेगा। 1 ग्राम 8 ग्राम ऑक्सीजन से, ये हाइड्रोजन ऑक्सीजन 2 ग्राम 16 से, 3 ग्राम 24 से, 4 ग्राम 32 से, यही सॉरी छत्तीस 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 छत्तीस, आठ आठ दो सोलह, आठ तेरह चौबीस, आठ चौके बत्तीस, ठीक है, बत्तीस, सॉरी मेरी बात समझे होंगे आप, ओके। तो ये जो है एक ग्राम, एक ग्राम हाइड्रोजन है तो वो कितने से, कितना ऑक्सीजन चाहिए उसके लिए क्रिया करने के लिए? 8 ग्राम, 2 के लिए 16, 3 के लिए 24 और 4 के लिए 32। ये कैलकुलेशन है। मेरी बात एक बार और समझ लेते हैं।
रासायनिक समीकरण में यदि कोई एक क्रियाकारक दूसरे क्रियाकारक के लिए आवश्यकता से कम अनुपात में उपस्थित है तो यह आवश्यकता से कम वाला क्रियाकारक सीमांत क्रियाकारक कहलाता है। अब यह रासायनिक अभिक्रिया सीमांत अभिकर्मक के परिमाण के अनुसार होती है। एग्जाम्पल लिया आपने 3.0 ग्राम हाइड्रोजन 29 ग्राम ऑक्सीजन से क्रिया करता है तो इस प्रकार H2O प्राप्त होता है। सीमांत क्रियाकारक ज्ञात कीजिए। तो रिएक्शन जब देखते हैं तो दो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से टू एच टू ओ बन रहा है, तो यहाँ पर चार ग्राम हो गया, चार और ये बत्तीस ग्राम ऑक्सीजन से क्रिया हो रही है, कितने कितना ग्राम बना अपना एच टू ओ, छत्तीस ग्राम बना। चार ग्राम हाइड्रोजन क्रिया करता है बत्तीस ग्राम ऑक्सीजन से, तो तीन ग्राम हाइड्रोजन क्रिया करेगा, तीन ग्राम हाइड्रोजन क्रिया करेगा तो बत्तीस गुणित चार, बत्तीस गुणित चार गुणित क्या लिख दिया आपने, तीन लिख दिया, तो कितना आ जाएगा, चौबीस ग्राम ऑक्सीजन आ जाएगा। ऑक्सीजन की मात्रा आवश्यकता से अधिक है, है ना, ऑक्सीजन की मात्रा आवश्यकता से अधिक है और अतः हाइड्रोजन क्या होगा, सीमांत क्रियाकारक होगा। ऑक्सीजन की मात्रा आवश्यकता से अधिक है अतः हाइड्रोजन क्या होगा, सीमांत क्रियाकारक होगा। मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी, सिंपल काम है, सीमांत अभिकर्मक या सीमांत क्रियाकारक। अब कई बच्चों को द्रव्यमान और भार में कंफ्यूजन रहता है, तो द्रव्यमान और भार में क्या अंतर है? अपन कहीं पे द्रव्यमान बोलते हैं, कहीं पे भार बोलते हैं। तो द्रव्यमान पदार्थ में उपस्थित द्रव्य की मात्रा है, जबकि भार पदार्थ पर आरोपित गुरुत्व बल होता है। क्या होता है? भार गुरुत्व बल के आधार पर अलग अलग होता है, भार चेंज होता रहता है, लेकिन द्रव्यमान हमेशा क्या रहता है, फिक्स रहता है। द्रव्यमान पदार्थ में उपस्थित द्रव्य की मात्रा है, जबकि भार पदार्थ पर आरोपित गुरुत्व बल होता है। ठीक है, अब बात करें पदार्थ के भार पर क्या प्रभाव पड़ेगा यदि उसे पहाड़ पर ले जाते हैं। पदार्थ के भार पर क्या प्रभाव पड़ेगा यदि प्रभाव उसे पहाड़ पर ले जाते हैं? तो जैसे जैसे पहाड़ पर जाएंगे, जैसे जैसे पहाड़ पर जाएंगे, जैसे जैसे आप पहाड़ पर जाओगे, पहाड़ पर गुरुत्व बल का मान क्या होता जाता है, कम होता जाता है। ठीक है, पदार्थ ऊपर जैसे जैसे जाएंगे गुरुत्व बल का मान क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। जैसे जैसे नीचे समुद्र सतह पर क्या होता है, सबसे अधिक भार होता है। जैसे जैसे समुद्र सतह से जैसे जैसे ऊपर चलते जाते हैं कि समुद्र सतह से इतनी ऊंचाई, समुद्र सतह से इतनी ऊंचाई, तो वैसे वैसे क्या होता है बेटा कि गुरुत्व का मान कम होता जाता है, अतः पदार्थ का भार भी क्या होता जाएगा, कम हो जाएगा। लेकिन द्रव्यमान में कोई चेंज नहीं आएगा, ये ध्यान रखना, ये चीज़ बहुत बढ़िया है, ध्यान रखने लायक है। अब बात करें आधुनिक परमाणुवाद, तो ये आधुनिक परमाणुवाद के बारे में अभी जो परमाणु के बारे में बात करी, जैसे डाल्टन का परमाणुवाद पहले बात कर ली है, अब बात करें कि आधुनिक परमाणुवाद क्या है कि परमाणु अविभाज्य नहीं है, यह इलेक्ट्रॉन, पहले जो परमाणु के बारे में जो कहा गया है परमाणु अविभाज्य है, लेकिन आधुनिक परमाणुवाद क्या कहता है, आधुनिक परमाणुवाद ये कहता है कि परमाणु अविभाज्य नहीं है, यह इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन आदि में आदि से बना होता है। फिर क्या बात करी, एक पदार्थ के सभी परमाणु समान नहीं होते हैं, एक ही तत्व के भिन्न भिन्न परमाणु समस्थानिक कहलाते हैं। एक पदार्थ के सभी परमाणु समान नहीं होते हैं, एक ही तत्व के भिन्न भिन्न परमाणु क्या कहलाते हैं, समस्थानिक। जैसे हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक, one H one, one H two, one H three, अलग अलग, ठीक है। तो सभी परमाणु जो है समान नहीं होते। एक पदार्थ के परमाणु का दूसरे पदार्थ के परमाणु में रूपांतरण संभव है। क्या कहा आधुनिक परमाणुवाद में कि एक पदार्थ के परमाणु का दूसरे पदार्थ के परमाणु में रूपांतरण संभव है, और ऐसी रिएक्शन से भी देखी गई है। तो आधुनिक परमाणुवाद जो अभी लेटेस्ट है, जो परमाणुवाद, जो डाल्टन का परमाणुवाद पढ़ा था, उसके कुछ एक्सेप्शंस थे, वो इसमें निकल चुके हैं। परमाणु को ऊर्जा में परिवर्तित कर पाना संभव है। तत्व के परमाणु संयुक्त होकर क्या बनाते हैं, अणु बनाते हैं। रासायनिक अभिक्रिया परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों के आदान प्रदान से होती है। क्या कह रहा है भैया आधुनिक परमाणुवाद कि कोई भी जो केमिकल रिएक्शन होती है वो इलेक्ट्रॉनों के आदान प्रदान से होती हैं। तो साथियों आज का लेक्चर मैं यही एंड करता हूँ। आज जो अपनों ने बात करी, मेन जो अपना डिस्कशन था सीमांत अभिकर्मक के बारे में था, छोटा टॉपिक था, तो सिंपल डिस्कशन हुई आज। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।